Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी EXAM HELPER में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, कल मैंने JIPMER VACANCY के ऊपर एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की ग्रुप सी की पोस्ट पर भर्ती निकली है और उसमें मैंने पूरी ही डिटेल में आपको वीडियो ये बता दिया था कि किस तरीके से सिलेक्शन प्रोसीजर होगा, एज लिमिट वगैरह पूरा कुछ आपको कल मैंने बता दिया था। तो चलिए आज की इस वीडियो में कल मैंने बोला था कि आपको इसकी सैलरी स्लिप दिखाऊंगा कि कितनी सैलरी वर्तमान में एक JAA यानी कि जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट को मिलती है। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन की तरफ। देखिए यहाँ से मैं दिखा देता हूँ कि कितनी अभी सैलरी आपको वर्तमान में मिलने वाली। ओके, चलिए देखिए, तो ये है आपकी सैलरी स्लिप, ठीक है। JIPMER यहाँ पर देख सकते हैं जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट कितनी सैलरी मिलती है 2024 में। करंट लेटेस्ट सैलरी स्लिप जो है मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सैलरी स्लिप देख लेते हैं अपन। ओके जी ले, तो ये है आपकी सैलरी स्लिप पूरी। तो यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ कि क्या कुछ इसमें आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले तो बात करें जो आपकी JIPMER की। अब आप बोलेंगे कि ये सैलरी स्लिप किसकी है, भाई JIPMER की, ये देख लो, ठीक है, ये लिखा हुआ है। ओके, तो सबसे पहले बता दूं, देखिए जो आपका JAA की पोस्ट है वो एक लेवल 2 की पोस्ट है जिसका जो बेसिक पे होता है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये होता है। इसे आप एन बी एस के जे एस ए या एल डी सी के समकक्ष मान सकते हैं। ओके, मतलब वही है, बस नाम अलग है ना। यहाँ पर जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट है, यहाँ पर लोअर डिवीजन क्लर्क है, यहाँ पर जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट है, या फिर रेलवे में कह लो तो जूनियर क्लर्क के नाम से ये पोस्ट जानी जाती है। ओके, चलिए तो देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए सबसे पहले जो आपका बेसिक पे होता है that is उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये, ये आपको बेसिक पे मिलता है। वर्तमान में जो आपका डीए चल रहा है वो 50% चल रहा है, तो 50% अगर आपका निकालेंगे इसका तो इतना ही होता है, तो 50% आपका ही हो गया। इसके बाद एचआरए जो अभी वर्तमान में चल रहा है बाय सिटी के लिए वो है 20% और बाय सिटी का ही है, आप देख सकते हैं उन्नीस दूनी अड़तीस और नौ सौ का कितना हो जाएगा, उन्नीस दूनी अड़तीस, तीन सौ अस्सी रुपये, ठीक है। तो ये आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक, ओके, सॉरी नौ दूनी अठारह, एक सौ अस्सी और अड़तीस सौ, तो तीन हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये हो गया ट्वेंटी परसेंट। टी ए जो है आपका कुछ फिक्स होता है तो ये नौ सौ रुपये है और टी ए और डी ए जो है वो साढ़े चार सौ है, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर पूरा सैलरी स्लिप आपका बनता है इस तरीके से। यहाँ पर एक आपको अलग से स्पेशल अलाउंस मिलता है जो कि केवल आपके जितने भी JIPMER के जो एम्प्लॉई हैं उनको मिलता है, that is patient care allowance. यानी कि ये बेसिकली आपको मालूम है ये जवाहरलाल इंस्टीट्यूट है, ठीक है, post graduate medical and educational research. तो मेडिकल के हिसाब से यहाँ पर पेशेंट केयर अलाउंस मिलता है, that is इकतालीस सौ रुपये। अभी इस पर चर्चा चल रही है कि इसकी जो वैल्यू है वो इसको बढ़ाकर पाँच हज़ार करने वाले हैं। सब कुछ लगभग हो चुका है, तो थोड़ा ही समय बाद, लगभग एक दो महीने बाद या अगले सेशन से जो इसकी सैलरी है और उसमें जो स्पेशल जो अलाउंस है वो आपका पीसीए यानी कि पेशेंट केयर अलाउंस है वो पाँच हज़ार हो जाएगा, ठीक है। और एट्थ पे कमीशन भी आने वाला है, तो ये सैलरी लगभग डबल हो जाएगी आपकी लगभग, ठीक है। तो ये है आपका पूरा।
इसमें अगर मैं बात करूं कि टोटल आपकी जो बनती है नेट सैलरी, that is ये sorry gross salary, gross salary आपकी उनतालीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, तो ऑलमोस्ट आपको लगभग चालीस हज़ार के अराउंड ये सैलरी देखने को मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर गवर्नमेंट की कुछ रिकवरीज होती है जिसमें एनपीएस एक मेन है, ठीक है। एनपीएस में आपका कितना कट रहा है, टू दो हज़ार नौ सौ पिचासी रुपये, ओके, कितना कट रहा है, दो हज़ार नौ सौ पिचासी रुपये कटता है। तो टोटल रिकवरी कितनी हो जाएगी, दो हज़ार नौ सौ पिचासी। इसके अलावा नॉन गवर्नमेंट रिकवरीज है जो कि आपका ग्रुप इंश्योरेंस इन्होंने ले रखा है, that is sixty five rupees, तो ये यहाँ पर सिक्सटी फाइव रुपीज़ इसका कट जाता है, ओके। तो टोटल रिकवरी कितनी होती है, एक टू नाइन एट फाइव की और एक सिक्स फाइव की, ओके। चलिए इसके बाद बात करूँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी टोटल अर्निंग, और आप आप ये मत मानिए कि पुरानी सैलरी स्लिप है, लेटेस्ट सैलरी स्लिप है जून की या मई की है, क्योंकि आपको मालूम है जब फिफ्टी परसेंट डी है जो ये अभी से इम्प्लीमेंट हुआ है, ठीक है, ठीक है, तो इससे आप देख सकते हैं। और टोटल अर्निंग की बात करूं तो नेट ग्रॉस सैलरी है उनतालीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, जिसमें गवर्नमेंट की रिकवरीज है टू नाइन एट फाइव, ठीक है। इसमें ही इतने, इसमें ये आपका शायद दस परसेंट करता है और चौदह परसेंट जो है इसमें गवर्नमेंट इंक्लूड करती है, तो लगभग आपका ये टू नाइन एट फाइव है तो साढ़े तीन के आसपास, साढ़े तीन हज़ार के आसपास इसमें गवर्नमेंट जो है इसमें ऐड करती है, ठीक है। चलिए, तो अमाउंट पेबल कितना होगा, छत्तीस हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये ये आपके खाते में आती है, बट पैंसठ रुपये और हम माइनस करेंगे जो कि नॉन गवर्नमेंट रिकवरीज है, ये आपके केवल अकाउंट से कटेगा, that is छत्तीस हज़ार कितना होता है टोटल, छत्तीस हज़ार दो सौ तीस रुपये। तो जो फाइनल आपको अमाउंट मिलेगा बाय सिटी में, और इसकी जितनी भी जो इंस्टीट्यूट हैं लगभग तीन चार जगह पर ही है, तो जितनी भी इंस्टीट्यूट है इसकी वो कितनी होती है इसकी छत्तीस हज़ार दो सौ तीस रुपये जो है आपको मिलती है सभी सिटी में लगभग, ठीक है। सभी सिटी में यही एक ही अमाउंट मिलेगा लगभग आपको सॉरी छत्तीस हज़ार, ठीक है। तो कितना मिलने वाला है, छत्तीस हज़ार दो सौ तीस रुपये। और अभी ये बढ़ के जो आपका पाँच हज़ार हो जाएगा तो लगभग सैंतीस हज़ार के आसपास आपका ये सैलरी पहुंचने वाली है, ठीक है। और अगर एट्थ पे कमीशन लग जाता है तो यही सैलरी आपको पचास के आसपास देखने को मिलेगी। तो काफ़ी अच्छी इसमें सैलरी आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। इसके अलावा बता दूं दोस्तों, देखिए यहाँ पर कल मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि हम अपकमिंग वीडियोस लेकर आने वाले जिसमें आपको इन हैंड सैलरी, तो ये मैंने दिखा दिया है। और नीतीश सर को मैं जल्द बुलाऊंगा, ये वीडियो आपको जल्द देखने को मिलेगा। बेस्ट बुक की जल्दी ले आऊँगा, ठीक है। टाइपिंग किस तरीके से होती है, स्किल टेस्ट में क्या होता है, प्रीवियस ईयर के पेपर कट ऑफ का डाटा मेरे पास आ चुका है, तो कट ऑफ का वीडियो भी आपको जल्द ही मिल जाएगा, ठीक है। कल मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। इसके अलावा आपके देखिए जितने भी एग्जाम होते हैं, जैसे एसएससी के जितने एग्जाम होगा, रेलवे एनवीएस हो गया, JIPMER हो गई, यूपी पुलिस हो गया, ईएमआरएस हो गया, केवीएस हो गया, डी ट्रिपल एस भी हो गया, स्टेट पीसीएस कोई भी, तो उसके लिए यहाँ पर लगभग मैं हिस्ट्री, ठीक है, हिस्ट्री देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए हिस्ट्री से संबंधित पाँच सौ अठहत्तर प्रश्न है और इसके अंदर आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दूंगा, तो ये लगभग आपके थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे, लगभग सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड से तो ज़्यादा ही होंगे, छः सौ से आठ सौ के बीच में आपको क्वेश्चन रहने वाले, और जिसमें आपकी जो कंप्लीट हिस्ट्री यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। पूरी हिस्ट्री आपको मैं इसमें कंप्लीट करा दूंगा, तो ये वीडियो भी जल्द मिल जाएगा आपको। और इसके अलावा भी 500, अ, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस हैं, ये वन लाइनर है, 500 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आने वाला हूँ स्टैटिक जीके के, मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो वो भी देखना मत भूलिएगा। और 1200 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आने वाले हैं, ठीक है। जल्दी आपको वीडियो मिलेंगे, थोड़े बड़े बड़े वीडियो, थोड़े इसलिए टाइम लग रहा है, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। पूरा मैंने आपको यहाँ पर जो सैलरी स्लिप के बारे में डाटा था वो यहाँ पर मैंने आपको दे दिया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।